एक निवेदन का गीत चाहे वो मड़ीपूर हो राजस्थान हो या मध्यप्रदेश मैं बात प्रारम कर रही है प्रार्थना प्रार्थना हो सके हो सके तो आप लोग बेटिया ना मारना बेटि हो रहे हैं कितने ही आत्मग्यान में जाने कौन सी कड़त पढ़के बड़े हुए है बेटिया भी शाप लगी बेटे वरदान में जाने कौन सी कड़त पढ़के बड़े हुए है बेटिया भी शाप लगी बेटे वरदान में ऐसे लोग भी तमाम मिलेंगे समाज में जो बेटियों को मार देते सिर्फ जूठी शान में, सिर्फ जूठी शान में, रुक सके, रुक सके, कुकृत्य करो इश से ये काम ना, रुक सके, कुकृत्य करो इश से ये काम ना, हो सके तो आप लोग बेटियां ना मार ना, बेटी हाथ जोड़ो, और आदनिया एक बात तो आपने भी देखी होगी, भाया, नर्सिंग होम में मिठाई का प्रकार बता देता है कि बेटी का जन्म हुआ है या बेटे का जन्म हु मैं समात से करना चाहते हूँ, प्रशन उठता है आज उत्तर अवश्य देना, स्रिष्टी रोकने का काम खास करते हो क्यूं, पता यदि चल जाए कन्या भून गर्भ में है, फोरन स्वयम को उदास करते हो क्यूं, मन में विचार उठता नहीं है एक बार, कलुशित में प्रकाश करते हो क्यूं, इतिहास में अमूल योगदान जिनका है, उनके ही वंश का भिनाश करते हो क्यूं, गलतियां, मेरे साथ तालियों की ताल दीजिए, गलतियां, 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 अगर दिखें तो रंच धैरधार ना, गलतियां, अगर दिखें तो रंच धैर धार ना हो सके तो आप लोग बेटियां ना मार ना बेटी हाथ जोड जोड और क्यों कह रही है बेटी मरियम है मदर तेरसा है बेटी बेटी फातिम आपे स्रिष्टी शीश को जुकाती है तप में न ढूंडे से मिलेगी जिसकी मिसाल ज्यान और प्रेम वाला मार्ग अपनाती है साहस का प्रतिम बन के उदाहरण नगपती परराष्ट धज फेहराती है बेटी है सुनीता विलियम इस देश की जो अंतरिक्ष में भी गीता साथ लेके जाती है लक्ष के लक्ष के लक्ष के समक्ष सीखा जिसने नहार ना हो सके तो आप लोग बेटियां ना मारना बेटी हाथ जोड़ जोड़ और हमें बोज कहा गया इसलिए कह रही हूं मेहनत मजदूरी कर पेट पाल लेना घर की सलोनियों को किन्त प्यार दीजिए लाना पाओ महंगे खिलोने कोई बात नहीं वातसले भाओ वाला उपहार दीजिए मुफ्त में मिला है उसके लिए नहीं कहूंगी कर्ज जो मिला है उसको उतार दीजिए कविता के सर में सचाई लगती हो यदि बेटियों को जिन्दगी का अधिकार दीजिए जिन्दगी जिन्दगी की बाजियों को जीतना यहार ना हो सके तो आप लोग बेटियां ना मारना बेटि और अंतिम बन आपने क्यावन जोडों का यह विवाह संपन्द कराया है चूंकि मैं कविता तिवारी हूं मेरे प्रतिभा में मेरे पिता का आशिर्वाद है लेकिन विवा के बाद भी अधिकविता तिवारी इस मंच पर है तो वो कुछ भले परिवार होंगे जिनोंने इस पंखो को नई उडान दी होगे इश्वर से प्रार्थना करती हूं कि जो क्यावन जोड़े हैं उने उन बेटियों को भी ऐसे ही संभ्रांत परिवार मिलें लेकिन समाज में आपके बीच में कुछ तो ऐसे परिवार हैं जिसके कारण आज भी लोग बेटी के जन्म से डरते हैं अन्तिम बंद आप तक पहुंचा रही हूं उन कुछ परिवारों के लिए लिए बाबुल के घर से विदाई हो रही हो जब आदनी प्रमोजी आज आप पिता सदर्श होकर आपने बेटियों का कन्यादान किया इसलिए कह रही है बाबुल के घर से विदाई हो रही हो जब बेटियां भवश हे तो सपने संजोती हैं जर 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 जरते दिखाई दे रहे जो नयनों की सीपियों से अश्रुओं के मोती हैं ससुराल वाले कुछ ऐसे हैं ससुराल वाले ऐसे कुरूर कृत करते हैं उनको पता ही नहीं बेटी कैसी होती है ससुराल वाले ऐसे कुरूर कृत करते हैं उनको पता ही नहीं बेटी कैसी होती है दान अब दहे जहे तुमार डाली जाती जब लपटें चिता की बेटी बेटी कहरोती है और अंतिम दो पंकिया सबकी जिम्मधारी कंतकों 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 को बेटीयों के पंथ से बुहारना कंटकों को बेटियों के पंच से बुहार ना हो सके हो सके हो सके तो आप लोग बेटिया ना मारना बेटिया